प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय सामाजिक ज्ञान सप्ताह बीस, कक्षा तीन की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों दिल्ली की सैर कन्नॉट प्लेस। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कन्नौट प्लेस की कोई दो खास बातें बताइए। तो बच्चों, कन्नौट प्लेस की खास दो बातें क्या है? तो यहाँ लिखेंगे, यह एक बहुत बड़ा और सुंदर बाज़ार है। ठीक है बच्चों, और दूसरा, यह बाज़ार गोलाई में बना हुआ है, बना हुआ है। अगला है बच्चों, कन्नौट प्लेस का नाम किसके नाम पर रखा गया था? तो आप सभी अपना उत्तर लिखेंगे, कन्नौट प्लेस का नाम लॉर्ड कन्नौट के नाम पर रखा गया था। अगला है प्रश्न दो, सही शब्दों का चयन कीजिए और रिक्त स्थान भरिए। कन्नौट प्लेस को किसने बनवाया था? तो बच्चों, कन्नौट प्लेस को अंग्रेजों ने बनवाया था। कन्नौट प्लेस की मुख्य पहचान क्या है? तो बच्चों, वहाँ पे मोटे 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 खंभों और सफ़ेद दीवारों से उनकी पहचान की जा सकती है। ठीक है, दीवारों से की जा सकती है। कन्नौट प्लेस का नज़दीकी मेट्रो स्टेशन कौन सा है? तो बच्चों, ये है राजीव चौक। कन्नौट प्लेस के बीच में एक बहुत बड़ा बाग भी है। पालिका बाजार एक भूमिगत बाजार है। अगला है बच्चों, उचित मिलान कीजिए। कन्नौट प्लेस, लॉर्ड कन्नौट, पालिका बाजार, भूमिगत बाजार, राजीव चौक, मेट्रो स्टेशन। अगला प्रश्न है बच्चों, चित्र पहचान कर सही नाम लिखिए। तो बच्चों, ये किसका चित्र है? ये है बच्चों पालिका बाज़ार का चित्र और ये है बच्चों राजीव चौक मेट्रो स्टेशन का चित्र। ठीक है, अगला है बच्चों प्रश्न पाँच, जब आप किसी बाज़ार में जाते हैं तो आपके, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो देखिए बच्चों, यहाँ सभी अपना उत्तर लिखेंगे। माता पिता के साथ बाज़ार जाना चाहिए। अजनबी या अनजान व्यक्ति से बात नहीं करनी चाहिए। किसी अजनबी व्यक्ति के द्वारा दी गई खाने की वस्तुओं को वस्तुओं को नहीं लेना चाहिए। अपने सामान का स्वयं ध्यान रखना चाहिए आदि। बच्चों, इन त, इस तरह से कुछ बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। अगला है बच्चों, यदि आपको कनॉट प्लेस जाने का मौका मिले तो आप वहाँ क्या-क्या खरीदना पसंद करेंगे? तो देखिए बच्चों, यहाँ लिखेंगे, यदि मुझे कनॉट प्लेस जाने का मौका मिले तो मैं वहाँ से किताबें, घड़ी तथा जूते खरीदना पसंद करूँगा। अगला है बच्चों, जीवन कौशल अपने सफा, अपने कमरे की सफ़ाई करना। बच्चों, स्वच्छता का जीवन में बहुत बड़ा योगदान है। हमें अपने शरीर के साथ साथ अपने कमरे की सफ़ाई का भी पूरा ध्यान रखना चाहिए। कमरे की सफ़ाई से जुड़े कुछ तथ्य नीचे दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए और उनके सामने सही या गलत का निशान लगाइए। साफ कपड़ों को तह लगाकर अलमारी में रखना चाहिए, बिल्कुल सही। अपनी वस्तुओं को उधर उधर बिखेरना चाहिए, बिल्कुल गलत। अपने खिलौनों को अलमारी में रखना चाहिए, बिल्कुल सही। फर्श पर पानी गिर जाने पर उसे फैले ही रहना देना चाहिए, बिल्कुल गलत। खाना खाने के बाद झूठे बर्तनों को वहीं छोड़ देना चाहिए, बिल्कुल गलत। विद्यालय से आने के बाद मैले कपड़े एक जगह रख देना चाहिए, बिल्कुल सही। किताबों को शेल्फ में सही तरीके से रखना चाहिए, बिल्कुल सही। विद्यालय से आने के बाद बस्ता सही जगह पर रखना चाहिए, ये वाक्य भी हमारा बिल्कुल सही है। अगला है बच्चों, संस्कारशाला छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जब आप बात करते हैं तो आप केवल वही दोहरा रहे होते हैं जो आप पहले से जानते हैं, लेकिन अगर आप सुनते हैं तो आप कुछ नया सीख सकते हैं। खाना पीना अपने आहार में अंकुरित दालें और चना शामिल करें क्योंकि इनमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। गतिविधि अपने परिवार के बड़ों की मदद से घर पर ही अंकुरित सलाद बनाइए। खेल अपने परिवार के साथ अंतराक्षरी का खेल खेलें। दैनिक दिनचर्या निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएँ। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में बच्चों मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएँ कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने बच्चों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।